तो अहमदाबाद के एलिस ब्रिज सीट से कांग्रेस के उम्मीदवार भीखू भाई हमारे साथ हैं, जो amit shah के मुकाबले मैदान में उतरे हुए हैं। आम आदमी पार्टी तीसरी पार्टी के तौर पर है। भीखू भाई,
कांग्रेस के,
नहीं, आम आदमी पार्टी तीसरी पार्टी है, आप तो कांग्रेस उम्मीदवार हैं।
हाँ हाँ, तीसरी बार, हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी।
तो भीखू भाई, ये amit shah के खिलाफ चुनाव लड़ना कितना चैलेंजिंग है?
ऐसे क्या है कि पहला टिकट तो मेरा डिक्लेयर हुआ है, इसलिए मेरे सामने amit shah लड़ रहे हैं।
अच्छा,
<laughs> क्योंकि पहले मेरा टिकट डिक्लेयर हुआ था कांग्रेस का और मैंने तैयारियां शुरू कर दी है।
तो कहीं ऐसा तो नहीं है कि आप ही के टिकट डिक्लेयर होने की वजह से जो उनके सिटिंग विधायक अस्सी हजार वोटों से राकेश शाह जीते थे, उनका टिकट कट के amit shah जी को मैदान में आना पड़ा?
नहीं, ऐसा नहीं है, वो तो उनका मामला है, उनके मामला में हमें ज़्यादा इंटरफियर नहीं होते हैं, क्योंकि कांग्रेस पार्टी हमेशा पॉजिटिव थिंकिंग वाली पार्टी है। हमको क्या करना है, पब्लिक को कैसे आगे लाना है, पब्लिक के जो प्रॉब्लम्स है वो कैसे सॉल्व करना है, वही हमारा एक ही मकसद होता है।
तो ये जो तीसरी पार्टी भी आ गई, अभी तक तो आप दो ही लड़ रहे थे।
तीसरी पार्टी आम आदमी पार्टी जो आई है उससे हमको कोई खास फर्क नहीं है, क्योंकि नई पार्टी गुजरात के मतदार लोग उनको स्वीकार्य नहीं है। पहले भी शंकर सिंह वाघेला जी की भी पार्टी थी, हमारे BJP के जो सीएम बने थे और बहुत बुजुर्ग वरिष्ठ नेता BJP में गिने जाते थे कि माननीय केशुभाई पटेल, उनकी भी पार्टी थी, वो भी इधर फेल हो चुकी है और बंद हो गई। एक चुनाव लड़के फिर बंद हो जाती है।
तो एक बात बताइए, ये जो एलिस ब्रिज है ये पिछले तीस बत्तीस सालों से BJP जीतती रही है और बहुत अच्छे ह्यूज मार्जिन से जीतती रही है, तो ये तो टफ सीट है कांग्रेस के लिए, नहीं?
कांग्रेस के लिए टफ सीट है आज तक, मगर इस दफे बिल्कुल मतदार लोग परिवर्तन इच्छ रहे, इसलिए कि कांग्रेस, अरे सॉरी, BJP के 27 साल से जो अभी इधर शासन चल रहा है उससे मतदार लोग सब तंग आ चुके हैं। आप देखिए, महिलाओं का प्रॉब्लम है, इसमें कोई सुझाव उन लोगों ने नहीं दिया। एजुकेशन का प्रॉब्लम है, बेरोजगारी है, महंगाई इतनी बढ़ चुकी है, इसके सामने उन लोगों के पास कोई आंसर नहीं है। पब्लिक के पास जाने के लिए उनके रास्ते अब बंद हो चुके हैं। पब्लिक ने जब मेरे को टिकट देने की जो बात थी, तब हमारे एलिस ब्रिज के कई संस्थाओं, धार्मिक संस्था, सामाजिक संस्था और व्यापारी लोग जो है, उन लोगों के एसोसिएशन और हमारे जो कार्यकर्ता लोग हैं, वो सब ने मिलके हमारे वरिष्ठ नेता लोगों को मेरे नाम के सुझाव दिया और हमारे वरिष्ठ नेताओं ने जब मेरे को टिकट दिया है तो हम, मेरे को ऐसा मानना है कि ये लोग मेरे सपोर्ट में है और बिल्कुल हमको जीतने के लिए आसान।
अच्छा, एक भिखू भाई, एक बात कही जाती है कि गुजरात के शहरी इलाकों में BJP ज़्यादा मजबूत है, ग्रामीण इलाकों में कांग्रेस ने अच्छा किया था पिछले चुनाव में। क्या शहर से चुनाव लड़ना कांग्रेस के चुनाव चिन्ह पे कठिन काम है या ग्रामीण इलाके के मुकाबले।
नहीं, ये बात भी सही है, इसमें मैं मना नहीं करूंगा, क्योंकि रिजल्ट तो जो आते जाते हैं वो दिखते हैं। मगर मैं मेरा एलिस ब्रिज की बात करूं तो हमारे पूर्व मुख्यमंत्री बाबू भाई वासनवाला थे, वो बिल्कुल सामाजिक लोअर लेवल के बंदे थे और नीचे नीचे स्तर के लोगों की मदद में हमेशा रहे थे। उसको आदर्श मान के मैंने देश लास्ट टेन ईयर्स से मैं बिल्कुल लगातार वही आ, उनके जो रूल्स थे वो ध्यान में रख के मैं काम करता हूँ और आज मैंने किया है। दूसरे हमारे BJP के जो होम मिनिस्टर रह चुके थे, ex home minister Haren Pandya, जिसकी मर्डर हो चुकी, उसका कोई हिसाब नहीं है, पब्लिक तो सब कुछ जानती है। वो इतना प्रामाणिक था कि उसकी प्रामाणिकता को नज़र में रख के मैं अभी पाँच साल से काम कर रहा हूँ। इसलिए ये दो मेरे दो लोग मेरे लिए आदर्श बन चुके हैं, उनकी प्रामाणिकता के लिए हरेन पंड्या और सामाजिक स्तर पे जो काम करने के लिए इसी ही सीट से विधायक थे,
हरेन पंड्या इसी सीट से विधायक थे और वो गृह राज्य मंत्री रहते हुए उनका उ, उनकी हत्या हो गई, वो एक अभी तक रहस्य बना ही हुआ।
रह चुके हैं, मर्डर हो चुका था।
बहरहाल ये एक बात बताइए, मैं आपसे आखिरी सवाल ये पूछ रहा हूँ कि कांग्रेस का मुद्दा क्या है इस बार? है कोई मुद्दा?
कांग्रेस के पास तो सब कुछ में, अब मतदारों के पास मुद्दे हैं सब। BJP ने कुछ काम नहीं किया, सब मुद्दा अब मतदारों के हाथ में चले गए।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News24.